वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन में ऑल को प्रेस कर दीजिए। नमस्कार, TRAINS AND TRAVEL में आपका बहुत बहुत स्वागत है। एक बार फिर से हम लोग नज़र डालेंगे पीलीभीत शाहगढ़ आमान परिवर्तन के कार्यों में अब तक क्या प्रोग्रेस हुई, क्योंकि कार्य धीरे धीरे चल रहे हैं, रफ्तार पकड़ रहे हैं। होली बीत चुकी है और अब एक नज़र डालते हैं कि यहाँ पर आखिरकार कितना कार्य रेलबेड के ऊपर हुआ है। यहाँ पर ये खटीमा वाला जो बाईपास है, यहाँ पर आरओबी का निर्माण किया जाएगा। सामने इधर पीलीभीत जंक्शन की दिशा हो जाएगी और इस आरओबी के नीचे हम लोग खड़े हैं। यहाँ पर ये आरओबी भी अब रेलवे जल्दी कंप्लीट करेगी, जो उसका हिस्सा है उसके निर्माण के लिए यहाँ पर देखिए टीन की ढेर सारी आपको चादरें दिख रही होंगी। तो इसका सामान भी आना शुरू हो गया है ताकि ट्रैक डालने से पहले पहले या ट्रैक जब तक चालू हो तो यहाँ पर जो रेलवे का हिस्सा है आरओबी बनाने का, रेलवे की कोशिश है कि उसको भी पूरा कर लिया जाए। रेल बेड काफ़ी ऊंचा है, यहाँ पर आप देख सकते हैं, उस पर घास लगी हुई है। इधर शाहगढ़ की दिशा हो जाएगी सामने। तो कार्य जो हैं अब रफ्तार धीरे धीरे पकड़ रहे हैं और मान के चलिए कि अप्रैल के महीने से जब बजट रिलीज़ हो जाएगा, सौ करोड़ रुपयों का प्रावधान किया गया है शाहगढ़ पीलीभीत कार्यों को जल्दी पूरा करने के लिए, तो कार्यों में और रफ्तार आ जाएगी। तो अब हम लोग रेल बेड के ऊपर पहुंच चुके हैं। दूर तक आपको यहाँ पर अब बैलस्ट पड़ा हुआ दिख रहा होगा और साथ ही साथ इस बैलस्ट के किनारे यहाँ पर कंक्रीट स्लीपर्स को पहुँचाना शुरू कर दिया गया है, क्योंकि पूरे ही रेल बेड पर धीरे-धीरे पहले ये कंक्रीट स्लीपर्स पहुंचाए जा रहे हैं। और दाहिने हाथ पर यहाँ पर देखिए रेल्स आपको दिख रही होंगी, जो रेल की पटरी है उसके टुकड़े पहुंचाए जा रहे हैं, ताकि फिर यहाँ पर जितना रेल बेड हमारा तैयार हो गया है उस पर बैलस्ट को स्प्रेड करके ट्रैक बांधने का काम शुरू किया जाए, स्लीपर्स को बिछा करके। ये खटीमा बाईपास आप देख सकते हैं, रेल बेड के ऊपर से हम आपको दिखा रहे हैं जो लोकेशन है। तो यहाँ पर देखिए कार्य अब धीरे-धीरे गति पकड़ रहे हैं और पीलीभीत आउटर से जैसा आपने देखा पूर्व के वीडियोस में ट्रैक बिछाने का कार्य शुरू हो गया है। इधर पीलीभीत मेडिकल कॉलेज की दिशा हो जाएगी, ये आरओबी आगे उतर जाएगा पूरनपुर की दिशा में। और धीरे-धीरे कार्य जो है अब देखिए रफ्तार पकड़ते दिख रहे हैं और उम्मीद की जा रही है कि जब पैसा सैंक्शन हो जाएगा, बजट मिल जाएगा अप्रैल से, तो इन कार्यों में और तेज़ी आएगी। यहाँ पर जो रेल इलेक्ट्रिफिकेशन होना है उसके लिए पक्की फाउंडेशंस देखिए बना ली गई हैं, लेकिन अभी पीलीभीत की दिशा में, इस दिशा में यहाँ पर ओएचई मास्ट नहीं पड़े हैं, जैसा कि संदई या द्यूरी की दिशा में आपने देखे कि काफ़ी दूर तक वहाँ पर ओएचई मास्ट डाल दिए हैं केपीटीएल ने, क्योंकि इस पूरे ही प्रोजेक्ट का जो रेल विद्युतीकरण का कार्य है वो हमारी केपीटीएल कंपनी करा रही है। तो फिलहाल पैकेज तीन का ये अंतिम पार्ट है, पार्ट टू।
शाहगढ़ पीलीभीत जो हमारा एनओसी के चक्कर में रह गया था और माला में भी काफ़ी रस्साकशी हुई। पहले उसको हॉल्ट बनाया जा रहा था, बाद में जब जनता ने प्रदर्शन किया तो फिर उसको रेलवे ने वापस स्टेशन का दर्जा दिया और वहाँ पर भी कार्य तेज़ हो गए हैं। जल्दी ही आपको माला के भी अपडेट देने की कोशिश करेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो हमारे ट्रैक के कार्य हैं, फ़िलहाल अभी यहाँ पर मजदूर दिखाई नहीं पड़ रहे हैं, क्योंकि अभी जो कार्य चल रहा है वो सड़ा पुल के ऊपर चल रहा है और उसके आगे एक और पुलिया पड़ती है, उसको कंप्लीट किया जा रहा है। दो पुल यहाँ पर आप कह सकते हैं, एक छोटी पुलिया है और एक थोड़ा सा सड़ा पुल जो है उसका स्पैन थोड़ा अधिक है। तो दो जगह अभी कार्य बाकी है, जिसके बाद रेल बेड हमारा कंप्लीट हो जाएगा माला की दिशा में और फिर ट्रैक जो बांधने का कार्य है उसमें गति आएगी। यहाँ पर देखिए कंक्रीट स्लीपर्स चट्टा लगा हुआ है, ये सड़ा पुल आ गया जहाँ पर तेज़ी के साथ कार्य चल रहा है। जीप आपको दिख रही होगी खड़ी हुई। तो बराबर अब जो प्रोजेक्ट से जुड़े हुए लोग हैं साइट पर आकर के, मौके पर आकर के निरीक्षण भी कर रहे हैं कार्यों का कि क्या प्रोग्रेस हो रही है। दबाव बहुत अधिक है और 31 दिसंबर तक पूरी कोशिश की जा रही है कि जो हमारा ये सेक्शन बचा हुआ रह गया है इसको कंप्लीट कर लिया जाए, जिसके अंदर शाहगढ़ से आगे आपने देखा कि ट्रैक डाल दिया गया है, लेकिन अभी उसको फाइनल करने में संदई हॉल्ट तक टाइम लगेगा। और उसके बाद जो नहर का पुल है उस पर कार्य चल रहा है। उसके बाद जंगल में भी साफ सफाई शुरू हो गई है और आने वाले समय में लेबर बढ़ाई जाएगी। मशीनरी यहाँ पर आप देख सकते हैं, पीछे जेसीबी भी आपको दिख रही होगी, यहाँ पर ड्रिल हो रही है ताकि जो नीचे से कॉलम होता है पिलर उसको उठाया जा सके। और जितना भी सामान यहाँ पर देखिए आसपास आप देख रहे हैं, और सड़ा पुल के ऊपर भी स्लैब्स रखे जाएंगे, जैसे शाहजहाँपुर के आउटर पे ढका ताल पर आपने देखा क्रेन की सहायता से जो ब्रिज बनाया गया है उस पर कंक्रीट स्लैब्स रखे गए थे। दाहिने हाथ पर ये जो आप देख रहे हैं लंबे लंबे स्लैब्स कंक्रीट के, इसी कंक्रीट स्लैब को यहाँ पर क्रेन की सहायता से जो पिलर, जो स्ट्रक्चर यहाँ पर पुल का जब तैयार हो जाएगा तो उसके ऊपर ये कंक्रीट के स्लैब्स यहाँ पर क्रेन की सहायता से बिछा लिए जाएंगे, ताकि फिर जो रेल बेड है हमारा ये कंप्लीट हो जाएगा। और उसके बाद ट्रैक जो है हमारा पीलीभीत जंक्शन की दिशा से जो बिछाते हुए आ रहे हैं धीमे धीमे, वो फिर आगे द्यूरी हॉल्ट होता माला की दिशा में तेज़ी से बढ़ जाएगा। अभी हो सकता है अप्रैल से कि जो पुल का हिस्सा है उसको छोड़ करके जो बाकी का रेल बेड हमारा देखिए तैयार हो गया है, बैलस्ट यहाँ तक पहुँच गया है, साथ ही साथ कंक्रीट स्लीपर्स यहाँ तक पहुँचा दिए गए हैं। तो मार्किंग लगा करके हो सकता है अप्रैल से आगे का ट्रैक बांधने का काम, बिछाने का काम शुरू हो जाए, ताकि फिर उसमें क्लिप्स लगा करके पेंड्रॉल क्लिप्स, बैलस्ट फिल करने का काम ये सब किया जा सके। और एक और छोटी पुलिया सड़ा पुल से आगे पड़ती है, जो ये है माइनर ब्रिज। यहाँ पर भी आप देख सकते हैं मशीनें खड़ी हुई हैं, कार्य निरंतर चल रहा है। तो एक ये छोटी सी पुलिया और है जिसको कि अभी कंप्लीट किया जाना है, माइनर ब्रिज सड़ा पुल के बाद ये पड़ेगी। तो दो पुल आप कह सकते हैं, एक सड़ा पुल और एक ये छोटी सी पुलिया, ये दो चीज़ें अभी बननी यहाँ पर बाकी हैं। बाकी का सिविल वर्क अगर हम कहें पीलीभीत शाहगढ़ में तो दियूरी तक पीलीभीत से बाकी का कार्य कंप्लीट है रेल बेड ऑलमोस्ट, और उसके आगे भी रेल बेड माला की दिशा में काफ़ी चौड़ा रेल बेड तैयार हो गया है। बैलस्ट वहाँ पर आपको हमने पूर्व के वीडियो में दिखाया भी था कि वो डाल दिया गया है। और यहाँ से आप अगर दियूरी की दिशा में देखेंगे तो ओ एच ई मास्ट मैलानी की दिशा हो जाएगी सामने शाहगढ़ की। आपको ओ एच ई मास्ट यहाँ से आगे नज़र आ रहे होंगे, जो पक्की फाउंडेशंस तैयार हो गई उसमें 90 डिग्री पर इस दिशा में दियूरी की दिशा में ओ एच ई मास्ट देखिए डाल करके इरेक्शन का काम ये कर लिया गया है। जल्दी ही हो सकता है कि ब्रैकेट्स भी लगाने का काम शुरू कर दिया जाए, क्योंकि जैसे ही एनओसी मिल जाएगी कुरैया और माला की, तो उसके बाद तार लगाने का कार्य जो है केपीटीएल कंपनी वो शुरू करेगी। तो एक छोटा सा अपडेट आपको दे रहे हैं होली के बाद कि अब क्या ताज़ा स्थिति है कार्यों की, किस रफ्तार से कार्य चल रहे हैं। सड़ा पुल पर भी आपने देखा मशीनें लगी हुई हैं, कार्य तेज़ी से किया जा रहा है। खटीमा वाला जो बाईपास है उसका आरओबी जो यहाँ पर अभी कंप्लीट किया जाना है वो भी जल्दी बनेगा, और एक छोटी पुलिया ये रह गई है जिसको पूरा किया जाना है।